गुड बॉनिंग, गुड आफरनून, गुड इवनिंग फ्रेंड्स मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल English with Rohit इस चैनल पर हम आपके लिए लाते हैं मोटिवेशनल, एजुकेशनल and English learning वीडियो फ्रेंड्स अगर आप इस चैनल पर बिल्कुल नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें और कमेंट करके हमें ये बताना बिल्कुल न भूले कि आपको ये वीडियो कैसी लगी तो आईए शुरुवात करते हैं तो फ्रेंड्स आज का हमारा टॉपिक है इस पर हम पहले भी एक वीडियो बना चुके हैं पार्ट वन आज हम सीखने वाले हैं पार्ट टू तो पार्ट टू में ऐसा क्या है देखे फ्रेंड्स पार्ट टू में कुछ ऐसी डव्लिच फैमली है जैसे की विच, हूज, हाव मैनी और हाव मच ये डव्लिच फैमली बाकी डव्लिच फैमली से कुछ थोड़ा सा डिफरेंट है इसके लिए मैंने सोचा कि इनकी अलग वीडियो बनाई जाए ताक कि आप इन्हें अच्छे से समझ सकें तो डिफरेंट क्या है बाकी डव्लिच फैमली में हमने सीखा था कि सबसे पहले हम WH family का word लगाते हैं उसके बाद interrogative rule लगाते हैं और बड़े अराम से वो sentence बन जाते हैं अब आपको इन चार WH family का ध्यान रखना है 1, 2, 3, 4 which, who's, how many, or how much क्या ध्यान रखना है कि ये WH family हमेशा किसी न किसी noun के साथ use करनी है जैसे कि rule क्या बनेगा आपका WH family word प्लस noun प्लस interrogative rule ये तो हमें आलरी पता है कि WH family के साथ interrogative rule यूज किया जाता है अब आपको जो ध्यान रखने वाली चीज़े वो है एक noun यानि कि इन शब्दों के साथ which, who's, how many, how much आप जब भी इनका sentence बनाएंगे तो इनके साथ एक नाएक noun का होना जरूरी है तो आईए example से समझते हैं हमारा पहला sentence है तुमने कल कौन सा mobile खरीदा कौन सा कौन सी कौन से का मतलब होता है which, ये लिखावा है याँ पे कौन सा कौन सी कौन से ठीक है, तो कौन सा के साथ हमने देखा के sentence में एक शबदार है mobile, ये हमारा noun है कौन सा mobile, तो जब भी आप translate करें तो ध्यान रखें which के साथ हमेशा उसका noun होना चाहिए तो हमने याँ पर which लगाने के बाद mobile लगाया जो कि एक noun है which mobile, और उसके बाद हमने देखा ये tense है past indefinite और हमने past indefinite का interrogative rule लगा दिया which mobile did you buy yesterday, ये आपका subject है खरीदना आपकी verb है और ये बचा आपका object तो which mobile did you buy yesterday, तो इस noun का ध्यान रखना है, ठीके next sentence लेते हैं, तुम किसके घर जा रहे हो, किसका, किसकी, किसके होता है हमारा who's किसका, किसकी, किसके इसके साथ भी आपको एक noun रखना है तो sentence को अगर हम ध्यान से देखते हैं तो किसका, किसकी के बाद एक noun दिया गया है, घर तुम किसके घर जा रहे हो, who's house, किसके घर are you going, ये हमारा interrogative rule हो गया, और हमारा tense present, continuous, जिसमें की interrogative rule में isMR फिर subject, फिर वब की ing form use होती है, ठीक है तो who's are, whose house are you going, next sentence हमारा, Ram ने कितने pen खरीदे, next word हमारा how many और how much, देखिए ध्यान रखिए, how many और how much दोनों का मतलब होता है, कितना कितनी, कितने, लेकिन दोनों words में थोड़ा सा difference है how many countable होता है और how much uncountable होता है यानि कि जो चीज गिनी जा सकती है उसके साथ आप how many लगाएंगे और जो चीज नापतोल वाली होती है जिनको हम गिन नहीं सकते उनके साथ आप how much लगाएंगे तो यहाँ पर बात हो रही है Ram ने कितने pen खरीदे, तो pen को तो हम गिन सकते है एक pen, दो pen, तीन pen ठीक है तो हमारा sentence क्या बना how many हमारा double family word आ गया सबसे पहले उसके बाद pen की बात हो रही है तो how many pens हमारा noun हो गया did Ram by Ram ने कितने pen खरीदे एक ही मात्रा यह past indefinite tense है और हमने उसका interrogative rule use किया है how many pens how many के बात noun उसके बाद interrogative rule did Ram by I think आपको समझ में आ रहा होगा next sentence है हमारा तुम चाय में कितना दूड डालते हो क्या हम दूड को गिनते हैं एक दूड, दो दूड, तीन दूड ऐसा तो नहीं होता तो हम how many, how much में से अब how much का use करेंगे जो कि uncountable होता है तो how much लगा के हमने milk लगाया जो कि हमारा noun है how much milk डालते हैं present indefinite तो present indefinite का interrogative rule जब आप यूज करते तो उसमें दूड डालते है how much milk do you put या add, दोनों गाव हम यूज कर सकते हैं डालने की sense में how much milk do you put या add in the tea आप चाय में कितना दूड डालते हैं तो इस वीडियो को आप 2-3 बार देख लेना अच्छे से आपको समझ में आ जाएंगी ये 4 WH family बाकी WH family से कुछ अलग है different है तो इसको different ही रहने देना इसके साथ हमेशा एक noun का परियोग करना तो आपका sentence कभी भी गलत नहीं होगा thank you, धन्यवाद तो दोस्तों subscribe करें share करें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इस वीडियो से फाइदा उठा सकें और नीचे comment करके ये जुरूर बताएं कि इस वीडियो आपको कैसी लगी ताकि हम और मैनत करें और बेटर वीडियो आपके लिए लाते रहें तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं एक नई वीडियो में नई एनरजी और नई जोस्त के साथ thanks for watching, bye bye